Hello friends, welcome to Amay health care and management. मैं हूं डॉक्टर नीरज महाजन, आपका पीडियाट्रिशियन। जैसे जैसे हमारा लाइफस्टाइल चेंज होता जा रहा है, बच्चों में जंक फूड, सॉफ्ट ड्रिंक्स और ना जाने इस तरह की कई तरह की चीजें जो हैं उनका क्रेज बढ़ता ही जा रहा है। तो ऐसे में उनके दांत बहुत जल्दी खराब हो रहे हैं। रोजाना हमारे पास कितने ही पेरेंट्स इन्हीं कंप्लेंट्स के साथ आ रहे हैं कि उनके बच्चों के दांत खराब हो रहे हैं, काले पड़ रहे हैं, कईयों में कैविटीज लग रही है और ना जाने क्या-क्या प्रॉब्लम्स। तो ऐसे में हमें बच्चों के दांतों की केयर करने की बहुत जरूरत है। खास करके फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ में ही हमें उनके दांतों की केयर शुरू कर देनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में यही सब जानेंगे कि कैसे आप अपने बच्चों की दांतों की केयर कर सकते हैं ताकि उनके दांत साफ और स्वस्थ रहें, और इसके अलावा कौन सा टूथपेस्ट यूज करना है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको याद करवा दूं कि अगर आप हमारे channel Amay health care and management पर नए आए हैं तो प्लीज इसे आज ही सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, और हाँ, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो की अगली अपडेट मिलती रहे। बच्चों की डेंटल केयर पेरेंट्स के लिए एक बहुत ही टफ जॉब है। बच्चे क्योंकि सारा दिन कुछ ना कुछ सॉफ्ट ड्रिंक्स कह लीजिए, जंक फूड हो गया, कैंडीज हो गई, आइसक्रीम्स हो गई, ये सब खाते ही रहते हैं और जिसका असर सीधा उनके दांतों पर ही पड़ता है अगर वे अच्छे से दांत साफ ना करें तो। तो ऐसे में एज ए पेरेंट आपको उनके दांतों की बहुत ही अच्छी केयर करने की जरूरत है। अगर आप उनके दांतों की अच्छे से सफाई नहीं रखेंगे तो बहुत जल्द उनके दांतों में कीड़े लग सकते हैं, कैविटीज हो सकती है और केरीज की प्रॉब्लम आ सकती है। तो चलिए अब जानते हैं कि आप बच्चों के दांतों की केयर कैसे करें। सबसे पहले बात करते हैं एक साल से कम उम्र के बच्चों के दांतों की केयर। तो आप ये कहेंगे एक साल से कम उम्र के बच्चों को भी क्या केयर करने की जरूरत है? जी हाँ, देखिए जो छोटे बच्चे हैं एक साल से कम उम्र के, सबसे पहले तो इनके छह महीने से कम उम्र के अगर बच्चे पकड़े वो तो केवल दूध पर ही होते हैं, ज्यादातर मदर फीड पे या टॉप फीड पर। और छह महीने से ऊपर के बच्चे होते हैं वो थोड़ा सा सेमी सॉलिड डाइट पर शुरू कर दिया जाता है उनको। लेकिन ये बाहर का खाना नहीं खा रहे होते, इसलिए इसलिए इनमें ज्यादातर कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन फिर भी जैसे ही लगे कि आप फीड करवा के हटते हैं उसके बाद आप एक साफ गीला कपड़ा लेकर या साफ गीले कॉटन से आप उनके गम्स को क्लीन कर सकते हैं। और जैसे ही लगे कि उनके दांत आने शुरू हो गए सिक्स मंथ ऑनवर्ड्स, जैसे ही उनके दांत आने शुरू हो जाएं तो आप जो सिलिकॉन का फिंगर ब्रश आता है वो आप फिंगर पे डाल के आप हल्का सा गुनगुने पानी में वो डुबो के आप उनके टीथ को थोड़ा सा क्लीन कर सकते हैं, तो इससे उनके दांत थोड़ा साफ रहेंगे।
अगर आप बात करें एक से दो साल की उम्र के बच्चों की, तो ये बच्चे सॉलिड डाइट पर शिफ्ट हो चुके होते हैं और साथ में ये हमारे साथ कभी-कभी बाहर का खाना भी खा ही लेते हैं थोड़ा बहुत। तो ऐसे में इनके जो दांत है वो हमें रोजाना दो बार साफ करने की जरूरत है। इनके लिए आप जो टूथब्रश यूज करें वो सॉफ्ट ब्रिसल्स वाला बेबी ब्रश होना चाहिए और इनके लिए जो पेस्ट यूज करनी है वो हमें फ्लोराइड फ्री यूज करनी है। पेस्ट की जो क्वांटिटी है जो ब्रश पे लगानी है हमें बिल्कुल चावल के दाने जितनी लगानी है, क्योंकि ये बच्चे अभी बहुत छोटे हैं, अच्छे से कुल्ला करना नहीं आता इनको, तो पेस्ट जो भी यूज कर रहे हैं वो अंदर ही जाएगी। तो ऐसे में हमें बहुत मिनिमम क्वांटिटी यूज करनी है पेस्ट की, ताकि हमारे दांत भी साफ हो जाएं और बॉडी को भी कोई नुकसान ना पहुंचे। जो बच्चे दो से छह साल की उम्र के हैं, क्योंकि इनका खाना पीना और ज्यादा बढ़ जाता है, खास करके बाहर का खाना भी ये ज्यादा खाते हैं, तो ऐसे में इनका भी डेली हमें दो बार दांत साफ करने की जरूरत है। इनको जो है आप ब्रश है वो सॉफ्ट ब्रिसल्स वाला बेबी ब्रश ही यूज करेंगे। हाँ, लेकिन जो टूथपेस्ट है वो आप फ्लोराइड वाली यूज कर सकते हैं, लेकिन जो टूथपेस्ट लेनी है वो हमें बिल्कुल मटर के दाने जितनी यूज करनी है। और आप इन्हें टेक्निक भी सिखाएं कि किस तरह हमें किन स्टेप्स में हमें ब्रश करना चाहिए। अब बात करते हैं छह से बारह साल की उम्र के बच्चों की। ये बेस्ट एज होती है जब ये बच्चे बहुत ज्यादा जंक फूड की तरफ होते हैं और खास करके कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, ये रोजाना ये सब खा ही रहे होते हैं। तो ऐसे में इन बच्चों के दांतों की केयर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यही वह स्टेज है जब अगले जो परमानेंट टूथ है वो आने हैं, तो उसके लिए हमें बहुत ध्यान रखने की जरूरत है इनके दांतों की। तो इनके लिए जो टूथपेस्ट है वो वही फ्लोराइड वाली रहेगी, प्रॉपर दो टाइम ये ब्रश करेंगे। लेकिन अब इन्हें हमें फ्लॉसिंग टेक्निक वो सिखाने की जरूरत है। फ्लॉसिंग का मतलब होता है कि दांतों के बीच की सफाई। तो हमें इन्हें ये सिखाना कि कैसे उन्हें दांतों के बीच में अगर कुछ भी फंसा हुआ है, कोई फूड पार्टिकल्स, तो हमें वो कैसे साफ करने हैं, वो प्रॉपर टेक्निक इन्हें सिखाने की जरूरत है। तो अगर थोड़ा सा भी कोई फूड पार्टिकल रह जाता है रात में तो उसी पे ही कीटाणु जो है आते हैं और वो फिर साथ में दांत को खराब करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में इन बच्चों की दांतों की केयर बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बताना चाहूंगा डेंटल केयर के। सबसे पहले तो जब तक बच्चा अच्छे से ब्रशिंग करना सीख ना ले तब तक उसे प्रॉपर सुपरवाइज करते रहें। जैसे ही बच्चा दो साल का हो जाए तो उसे कुल्ला करने की प्रैक्टिस करवाएं। कुल्ला करना बहुत ही जरूरी है ब्रशिंग के बाद, नहीं तो जितने भी जर्म्स हैं वो सब अंदर ही चले जाएंगे। नेक्स्ट, अगर बच्चा जब कुल्ला करे तो उस समय उसे जो कुल्ला करने के लिए पानी चाहिए वो वॉश बेसिन की जगह उसे आप किचन से फिल्टर्ड वाटर दें ग्लास में। ऐसे में क्या होगा कि अगर वो पानी से कुल्ला करते हुए वो अंदर भी ले लेगा तो बच्चे के पेट पे किसी तरह की इंफेक्शन की कंप्लेंट नहीं आएगी। और लास्ट, एज ए पेरेंट आप अपने बच्चे के सामने एक एग्जाम्पल सेट करें, आप खुद भी रोजाना दो टाइम ब्रश करें, तभी बच्चा आपको देखकर सुबह शाम ब्रश करना शुरू करेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जो हमने ये कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दिए डेंटल केयर के बारे में। आप इनको फॉलो करके डेफिनेटली आप अपने बच्चों के दांतों की अच्छे से केयर कर पाएंगे। अगर आपको बच्चों के डेंटल केयर के रिगार्डिंग या कुछ और प्रॉब्लम है किसी तरह की भी, तो आप कोई भी क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में बात कर सकते हैं। हम डेफिनेटली उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। आ, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thanks for watching.